कि बिस्मिल्लाहिरर्राहिम अस्सलाम अलेकूम मैट्रिक लास कैसे हैं बेटा आप सब लोग ओके बेटा हम चैप्टर नबर 15 को डिसकस कर रहे थे लास्ट टाइम मैंने आपको क्विस्चिन नमबर 2 डिसकस किया था आज हम क्विस्चिन नमबर 3 की बात करेंगे जिसमें कहता हमें यूज करने अज़स्टन्स फीगर तो फाइंड फॉल्विंग इसके अंदर देखें हमें साइन कॉस्ट एन कॉस्ट सेक कॉस्ट तमाम के एंगिल्स 45 दियें ठीक है यह एक ट्राइंगल है एबी सी इस राइट एंगल ट्राइंगल राइंगल ट्राइंगल की अपोज साइड को स्मौल इसे से शयो करेंगे तो kang एक यह एक वैली वान 该ी की वैलियो यह and एक एक वैली उध्य इक वैलियो उन्य तू के इसी डायग्रम को मिने दुबार है यहां पर बनाया XS 15.1, page number 396, question number 3, सबसे पहले लिया, sine 45, sine 45, मतलब, sine ratio क्या mathematics का, perpendicular upon hypotenuse, अब हमने देखा थी, perpendicular की value क्या है, b के equal है, यह 1 इसकी value, perpendicular की जगा लिका हमने 1, hypotenuse, hypotenuse की value क्या है, हमारे पार under root 2, इसकी जगा लिका हमने under root 2, यानि sine 45 is equal to 1 upon under root 2, ओके बिटा, अब next, अगर मैं question दूसरा देखू, मेरे पास है cos 45, अब मैं इसको कर-solve करने के लिए क्या करूँगा, फिर मैं लेकूँगा cos 45, ठीक है, cos 45, cos 45 किसके equal होगा, base upon hypotenuse, ठीक है ठी, base कितना है बिटा, इसके अंदर हम देखें, base की value 1, hypotenuse की value on the root 2, इस तरीके सब कांसर होगा, अब question 2 से लेके 6 तक जो part है, यानि के अगर मैं फिर दुबारा बात करूँ, 1045, cot 45, sec 45, cos sec 45, इनकी value अपनी सी तरह get करनी है, question number 3, I think so clear बिटा, इसको सुन ली जगा, topic को बार-बार आपको clear हो जाएगा, इसके बाद question number 4, तब with the help of the adjustment figure prove that, अब एक और triangle दी हैं आपको, देखें, A, B, C, इसके सामने small c, इसके सामने b के सामने small b, basically h लग रहा है b है, small a के सामने small a, अच्छा हमारे पास a को दिया, उसने angle alpha, b की जगा को angle दिया, बीटा, okay, alpha और beta angle से काम ले रहा है, अब हमारे पास, जैसे question number 1 देखें, बीटा के वेन साइन alpha, यानि जब साइन alpha होगा, तो यह हमारा theta होगा, theta alpha के तोर पर हम लेंगे, ठीके बीटा, alpha और 90 के angle है, तो यह side base होगी, जब cause beta होगा, तो according to beta, हम इसको theta consider करेंगे, और इसको लेंगे, अब देखें, मैं इसको solve करके एक आपको दिखाता हूँ, पहली मेरे पास condition है, question number 4 के अंदर, मैंने triangle भी highlight किया आपको, sign alpha, left hand side पे लिखें, sign alpha, alpha यहाँ पर जब alpha होगा, तो यह side base होगी, theta के सामने वाली side perpendicular, 90 के सामने hypotenuse, ठीक है बिटा, हमने लिए sign alpha, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular कितना है बिटा, a, और hypotenuse क्या, a upon c, यह left cancer है, हमने ऐसे ही लिए right hand side, cause beta, अब हम बात करेंगे, beta की, beta यहाँ पर है, तो यह देखें, मैंने green से लिखा base, यह base होगा, beta के सामने वाली side, perpendicular यह, hypotenuse 90 का opposite side, अच्छा जी, आपने लिखा, cause beta, base upon hypotenuse, अब देखें, base की value क्या, a, और hypotenuse की value, c, a upon c, अगर आप देख गौर करें, left cancer, right cancer, दोनों equal होग है, इसलिए हमने का प्रूफ, इसी तरह 2 से लेके 6 तक पार्ड यह, आपको मैं टाफ्स दे रहा हूँ, इसके करेंगे, आप बिल्कुल सेम ऐसी, 2, 10, alpha, cod, beta, बिल्कुल ऐसी लेंगे, sec, alpha, cause, beta, sine, beta, cause, alpha, 10, beta, cause, alpha, sec, beta, और हमारे पास beta, cause, alpha, यह, आपने part, इसी तरह करेंगे, question number 5 में कह रहा है, figure हम यही use करेंगे, but question हम थोड़े से change कर रहे है, देखें बिटा, number 5 में पहला है, हमारे पास, cod alpha, is equal to, cos alpha, upon sine alpha, यानि कि हम alpha को base बनाएंगे, according to alpha, हम काम करेंगे, ठीक है बिटा, अब मैं question number 5 का, एक part आपको सामने फिर डिसकस करूँगा, अब आप गौर करें, question number 5, cod alpha, is equal to cos alpha, upon sine alpha, हम left लेंगे, cod alpha, cod alpha किसके equal होता है, इसका ratio का है, base upon perpendicular, अब हमने देखा, जी base की value का है, alpha के लिए आसे, base की value है, हमारे पास, ये base है न, cos के लिए, B, और perpendicular की value का है बिटा, A, तो हमने क्या लिका, इसमें देखें, B upon A, इसी तरह मैंने right hand side ली, cause alpha upon sine alpha, पहले लिका, cause alpha upon का मतलब, upon divide, मैंने divide लिका, sine alpha, cause alpha का ratio का है बिटा, base upon hypotenuse, divided by, sine alpha का ratio का है, perpendicular upon hypotenuse, base की value, B upon C, और perpendicular की value, जैसे उपर डिएग्राम से देख, A upon C, divide को multiply में convert किया, B upon C, we know that, कि divide के, sine के बाद वाली value, inverse होती है, जब multiply में convert करते हैं, mathematical rule मालू मेरा बिटा, कि जब divide के, sine को multiply में करते हैं, तो after sign value inverse होती है, C upon A, अब C से C cancel, B upon A, आप गौर करें, देखे, B upon A, left का और right का अंसर equal हो गया, अब 2 से लेके 10 तक जो parts हैं, ये बिटा बाप लोग करेंगे, देखें सी तरह, question number 5 के, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parts, बिल्कुल सेम ऐसे ही ये प्रूव होंगे, यहां तक बस आपने कर रहे हैं, ये आपका छोटा सा टास्क है बिटा, ये ही आपका homework है, और इंशालला बागी फिर हम इसको आगे डिसकस करेंगे, अल्ला हाफिज बिटा,